कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा करण है, कौन सा योग है, दिशाशूल कब है, शुभ मुहूर्त कब है, तिथियां क्या है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। बारह राशियों के बारे में भी विस्तार से बताएंगे कि आज किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, किसको राजनीतिक लाभ होगा, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, कौन भूमि भवन वाहन खरीदेगा, किसको आयात निर्यात से धन मिलेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, कौन पत्रकारिता के क्षेत्र में जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, किसको पुरस्कार मिलेगा, सारी बात बताएंगे। किस रंग के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस अंक के प्रयोग करने से अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, सारी बातें हम आपको बताएंगे। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 28 मार्च 2024, दिन है गुरुवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के पंद्रह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के सैंतीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा रात्रि नौ बज के उनसठ मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को सात बज के इकतालीस मिनट पर। चंद्रमा रहेगा तुला राशि में, कृष्ण पक्ष है, तृतीया तिथि है, स्वाति नक्षत्र है, हर्षण योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है दोपहर बारह बज के एक मिनट से लेकर के बारह बज के इक्यावन मिनट तक रहेगा। राहु काल है दोपहर एक बज के उनसठ मिनट से लेकर के अपराह्न तीन बज के इकतीस मिनट तक रहेगा। दक्षिण दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रमा है तुला राशि में। जब तुला राशि में चंद्रमा हो तो व्यक्ति को सभी प्रकार का सुख मिलता है, उसके जीवन सम्मानित होता है, लग्जरियस होता है, विलासतापूर्ण जीवन व्यतीत करता है, जीवन में सुख समृद्धि ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। आज जो भी प्लान करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। राहु काल में कोई भी कार्य न करिए। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो दही गुड़ खा करके यात्रा करना आपके लिए अच्छा रहेगा। कोई भी नया कार्य, स्टार्टअप, शादी विवाह, घर या नौकरी के लिए अगर आप एफर्ट करते हैं तो शुभ मुहूर्त में कार्य की शुरुआत करें। आपका कार्य स्मूथली बिना किसी संघर्ष का संपन्न होगा और कार्य सिद्ध होगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। यह जो महामंत्र है भगवान श्री विष्णु जी का है, लक्ष्मीपति भगवान विष्णु जी का है, जो पूरे संसार का भरण पोषण का जिम्मा लिए हुए हैं। यदि आपकी कुंडली में बृहस्पति ग्रह खराब है, शिक्षा में दिक्कत हो रही है, कार्य संपन्न नहीं हो रहा है, आर्थिक नुकसान हो रहा है, अन्न का नुकसान हो रहा है, ऐसे परिस्थिति में आप इस महामंत्र का जप करें, आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। जप कैसे करेंगे? अगर आप तुलसी की माला से इस मंत्र का जप करते हैं और पीले रंग का वस्त्र धारण करें तो आपको निश्चित रूप से बड़ी सफलता मिलेगी और आपके मनोरथ भगवान विष्णु जी की कृपा से पूर्ण होगा। और आपकी कुंडली में अगर बृहस्पति ग्रह खराब है तो अच्छा फल देने लगेगा।